नमस्कार दोस्तों, TradeClue के आफ्टर मार्केट एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं कि कल nifty, banknifty और कौन से स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए। उम्मीद है आप सभी को पता है कि TradeClue 2.0 ऑफर चल रही है, जिसके तहत बेसिकली मंथली आपको जस्ट 1000 रुपीज प्लस टैक्सेस है। 3 मंथ्स के चार्जेस आपके लिए 3000 प्लस टैक्सेस, 6 मंथ्स के चार्जेस 6000 प्लस चार्जेस, 6000 प्लस टैक्सेस और ईयरली चार्जेस आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 10,000 प्लस टैक्सेस है। तो जल्द से जल्द इस ऑफर का लाभ उठाएँ, क्योंकि ये ऑफर आने वाले 4 से 5 दिन में खत्म होने वाला है। चलिए निफ्टी का यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है। डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पे जैसे कि आप देख सकते हो, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहाँ से लिया है मार्केट ने, एग्जैक्ट प्रीवियस सपोर्ट जोन से। तो ये प्रीवियस पहले रेजिस्टेंस जोन था, अब यही से एक हैमर कैंडल, डेफिनेटली इसे हम हैमर कैंडल तो नहीं कहेंगे, बट एक शार्प रिकवरी आई है अपसाइड में। आशा करते हैं आपने ग्रीन डॉट्स की मदद से आज प्रॉफिट बनाया होगा। तो चलिए 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम पे क्या हमें सपोर्ट, क्या हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, और टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल भी हमारे लगा के देखते हैं। सो, एक चीज याद रखिए, डाउन साइड में डब्ल्यू एस और डी एस है। वीकली सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट होता है, ये पूरे वीक के लिए आपको रहेगा, फ्राइडे तक ये आपके लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। अब नेक्स्ट रेजिस्टेंस जो मिलने वाला है, हमें मिलने वाला है 21,970 से 22,000 के आसपास। तो इस बॉक्स को आप रेड कर लीजिए आपके TradeClue के चार्ट पे, जिससे कि आपको पता हो चलेगा कि ये रेजिस्टेंस पे जाते ही अगर आपने कोई भी लॉन्ग पोजीशन बनाई है, डेफिनेटली उसे आपको कवर कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है, और इसी तरह आपके लिए अब सपोर्ट जो है वो 21,700 से 729 ये लेवल जो है आपके लिए सपोर्ट बन गया है। लेकिन क्योंकि ये विजुअल सपोर्ट है, हम TradeClue के सपोर्ट की मदद लेंगे कल के लिए। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो डब्ल्यू एस और डी एस भी है, सो इसको आप ग्रीन कर लीजिए, जिससे कि आपको ये पता चल जाएगा कि अगर मार्केट कल खुलते ही साथ इस लेवल के पास आपको दिख जाता है, यस, एक अच्छा खासा डेफिनेटली अपसाइड का ट्रेड देखने मिल सकता है। और कल याद रखिए, कल क्योंकि निफ्टी की एक्सपायरी है <clears throat> तो निफ्टी के लिए कोई भी अपडेट होगा तो वो प्रीमियम ग्रुप में अपडेट किया जाएगा। अब हमें कल के लिए क्या चाहिए, एक चीज तो हमें निफ्टी में क्लियरली पता चल गई है कि बेसिकली निफ्टी ने भी एक अच्छी खासी शार्प रिकवरी की थी बॉटम से 21,700 से, ऑलमोस्ट डेज हाई भी ब्रेक किया, लेकिन डेज हाई के आसपास ही बंद हुआ है, ना कि वो डेज हाई के ऊपर भी, जस्ट डेज हाई के नीचे 10 से 20 पॉइंट बंद हुआ है। तो यहाँ पर अभी भी क्लैरिटी नहीं है बायर्स के पास कि क्या सही में, देखिए अगर क्लैरिटी होती ना तो डेफिनेटली क्या करते हैं बायर्स ऑलमोस्ट डेज हाई के आसपास 21,965, 22,000 के आसपास बंद होते। अभी भी कंफर्मेशन नहीं आ रहा है कि बायर्स को सही में मार्केट का ऊपर लेके जाना है, और ना ही सेलर्स से कंफर्मेशन आ रहा है कि सेलर्स को मार्केट नीचे लेके जाना है। और उसमें आज फेड मीट होने वाली है, फेड मीट में ये पता चलेगा कि इंटरेस्ट रेट जो है वो घटाए जाएँगे या बढ़ाए जाएँगे, जिससे कि हमें पता चलेगा कि अब आने वाले सेशंस में कैसा मूव होने वाला है। तो कल के सेशन में थोड़ा सा आपकी ट्रेड क्वांटिटी जो है वो कम रखिए, प्रॉपर risk management से ट्रेड कीजिए। अगर कल के दिन नहीं भी ट्रेड करोगे आप, 2-4 क्वांटिटी से भी करोगे तो यस डेफिनेटली हमारे पास कैपिटल बचा रहेगा। तो हमारे पास कल के लिए सबसे बेस्ट ट्रेड सेटअप यही होगा कि हमें मार्केट इस जोन में चाहिए डब्ल्यू एस और डी एस के पास। यहाँ अगर ग्रीन डॉट्स आते हैं, जैसे बॉटम में यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ ग्रीन डॉट्स आए थे, एक सॉलिड रिकवरी हुई थी, यही से ऑलमोस्ट डेज हाई के पास गया था।
सेम सिमिलर वेज में अगर यहाँ पर बैंक, यहाँ पर निफ्टी अगर ओपन होता है, निफ्टी ओपन होकर यहाँ नीचे डाउन साइड में आ जाता है W S D S followed by green dot, यहाँ से एक रिवर्सल ट्रेड लिया जा सकता है जिसका आपको फर्स्ट टारगेट आज के दिन का हाई मिल सकता है। सेकंड टारगेट आपको D R plus max pain, ये जो 21,970 से 22,000 का लेवल्स मिलने वाला है। अब एक चीज याद रखिए, अगर आपको बुलिश होना है पोजिशनली तो आपको 22,000 के ऊपर एक अच्छी खासी कैंडल की क्लोजिंग चाहिए डेली टाइम फ्रेम पे। मैं 15 मिनट्स की बात, बात नहीं कर रहा हूँ, आपको डेली टाइम फ्रेम पे एक अच्छी खासी क्लोजिंग चाहिए जिससे कि हम आगे देखेंगे कि पोजिशनली 22,000 के ऊपर हम जा सकते हैं या नहीं। अब इसी अब इसी का अगर, अगर, अ, दूसरा एनालिसिस करें, अगर गैप अप ओपन हो जाता है 21,980, 22,000, कोई भी न्यूज ओवरनाइट आ जाती है, यूएस मार्केट बहुत ऊपर चले जाती है 1 टू 2% और गैप अप ओपनिंग मिलती है, तो गैप अप ओपनिंग में याद रखिए कि यहाँ पर रेड बॉक्स हमें है प्लस यहाँ पर डेली रेजिस्टेंस भी है, तो दो इंपॉर्टेंट लेवल से यहाँ पर कोई भी हमें एक सेल ऑफ पैटर्न, अगर सेल ऑफ कैंडल स्टिक मिलती है, सेलिंग पैटर्न मिलता है, तो यस डेफिनेटली यहाँ पर एक शॉर्ट सेल का ट्रेड लिया जा सकता है कि मार्केट आज ओवरऑल जब बंद हुआ है तो ज्यादा बुलिश सेंटिमेंट के साथ नहीं हुआ है। अगर गैप अप भी ओपन होता है तो डेफिनेटली कोई जिन जिन बायर्स ने ओवरनाइट पोजीशन ली होगी वो पहले यही करेंगे कि अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने की कोशिश करेंगे। बहुत बड़े गैप डाउन में हम देखेंगे, प्रीमियम ग्रुप में अपडेट दे देंगे कि बहुत बड़े गैप डाउन में प्राइस एक्शन देख के क्या करना है हमें। नेक्स्ट देख लेते हैं nifty banknifty देख लेते हैं। तो नि-, बैंकनिफ्टी में क्या हो रहा है, बैंकनिफ्टी में भी बहुत बड़ी अच्छी खासी रैली हुई है और अगर आज आपने डॉट्स देखे होंगे एग्जैक्ट आपको प्रॉपर जगह पर आपको रिवर्सल देखने मिला है डॉट्स के तहत। अगर आपने भी डॉट्स को देख के ट्रेड लिया और प्रॉफिट बनाया, डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताइए। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन था जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, क्योंकि ये देखिए एक चीज याद रखिए कि यहाँ पर ये पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था, अब रेजिस्टेंस के बाद ये सपोर्ट कर रहा है। यस डेफिनेटली ये बात है कि ये कैंडल आज की जो क्लोजिंग है वो ग्रीन में नहीं है, ये अच्छी खासी हैमर कैंडल होनी चाहिए थी, बहुत अच्छा एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिलता था। लेकिन शायद बैंकनिफ्टी भी इसी फेड मीट, फेड मीट को लेके अभी भी वेट कर रहे हैं कि क्या मार्केट बैंकनिफ्टी ऊपर लेके जाइए, बैंकनिफ्टी नीचे ले जानी चाहिए। सो यहाँ पर आवरली टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं आवरली टाइम फ्रेम पे हमें कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है। अब एक चीज क्लियरली ये देखिए, आवरली टाइम फ्रेम में आप बहुत अच्छी तरह से देख सकते हो, यहाँ एक बैंकनिफ्टी ने रेंज बना दी है, तो इस रेंज को आप ड्रॉ कर लीजिए। अब हमें आगे जाके एज अ ऑप्शन बायर क्या करना है, अगर आप भी एक ऑप्शन बायर हो कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। अगर <clears throat> तो यहाँ पर रेंज, हमें रेंज को बेसिकली रेंज का ब्रेकआउट के लिए वेट करना है। तो ये रेंज का हायर साइड अगर आप देखोगे तो 46,680 ऑलमोस्ट 46,700 है, और डाउन साइड अगर इसकी रेंज देखोगे तो 46,100 से 200 है। जिस भी दिन ये रेंज ब्रेकआउट होने वाली है डेफिनेटली 2 से 3 दिन हमें ट्रेंडिंग देखने मिल सकते हैं। तो हमें वेट करना होगा इस रेंज के, या तो ये यहाँ पर आ जाए, यहाँ पर टाइम स्पेंड करे और फिर अगर ये रेंज निकाल देता है तो डेफिनेटली यहाँ पर एक अच्छी खासी अपसाइड रैली देखने मिल सकती है। सिमिलरली अब अगर 46,000 के नीचे जाएगा तो डेफिनेटली यहाँ से एक शार्प बाइंग आ चुकी है, यहाँ से फिर से शार्प बाइंग आ चुकी है, फिर से यहाँ आके सस्टेन करना स्टार्ट करेगा, फिर अगर गिरता है तो यस डेफिनेटली ये बहुत ही एक वीकनेस के संकेत होंगे, क्योंकि ऑलरेडी दो बार अगर बाइंग आ चुकी है और फिर से मार्केट उसी लेवल पे जा रहा है तो डेफिनेटली ये एक अच्छी साइन नहीं है। चलिए स्टॉक देख लेते हैं, सिस्टम ने कौन कौन से स्टॉक दिए। तो इंट्रा पिक में जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो देखते हैं पीएफसी और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस। तो यहाँ पर चलिए देखते हैं कि आफ्टर मार्केट पे क्लिक करेंगे। आफ्टर मार्केट पे क्लिक करते ही जैसे ही हम ब्रेकआउट पे क्लिक करेंगे तो ब्रेकआउट में देखिए पीएफसी आपको दिख रहा है। सो पीएफसी पहले 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं कि क्या यहाँ पर सेटअप बना है। तो ये देखिए पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन अगर आप देख सकते हो तो क्लियरली एक शार्प फॉल है 432 के लेवल से ऑलमोस्ट 350 के लेवल पे, ये बहुत सेवन टू एट परसेंट की गिरावट है। Plus second most important thing क्या पता चल रही है हमें यहाँ पर मैक्स पुट ओआई का लेवल है। अब मैक्स पुट ओआई का लेवल ये चीज याद रखिए, काफी टाइम स्टॉक में ये चेंज नहीं होते लेवल। स्टॉक ज्यादातर अगर रेंज बाउंड रहे एक से दो वीक्स तक मोस्टली वो लेवल्स आपको चेंज होते हुए दिखेंगे ही नहीं। अब जैसे ये है कि मैक्स पुट ओआई का लेवल यहाँ पर 360 है, तो हो सकता है अगर यहाँ से फिर से पीएफसी ऊपर चला जाए तो ये लेवल यही रह जाएगा, क्योंकि स्टॉक्स में ऐसा ही चलता है। स्टॉक्स एक्सपायरी के नजदीक जाएंगे और बड़ी मूवमेंट हो जाएगी तब जाके आप देखोगे लास्ट के five to seven trading sections में ये मैक्स पुट और मैक्स कॉल ओआई के लेवल चेंज होते हुए आपको दिख जाएंगे। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा हमें एक ट्रेंड लाइन भी दिख रहा है। ट्रेंड लाइन यानी यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो plus followed by red box भी है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि मैक्स पुट ओआई के ऊपर सस्टेन कर रहा है। सेकंड थिंग यहाँ पर मल्टीपल दो लेवल्स है, डेली रेजिस्टेंस और मंथली सपोर्ट। सो दो लेवल्स अगर यहाँ पर ओपन होता है और इसी जोन में सस्टेन करना स्टार्ट करता है, और क्योंकि छोटा स्टॉक है आपको ही पता है ज्यादातर रिटेलर छोटे स्टॉक ही प्रीफर करते हैं ट्रेड करने के लिए, और यहाँ पर अगर बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट दे देता है डेफिनेटली यहाँ से एक अच्छी खासी शार्प रैली मिलेगी, क्योंकि नेक्स्ट रेजिस्टेंस जो हमें मिलने वाला है वो सीधा मिलेगा 375 टू 378 के लेवल के आसपास। चलिए नेक्स्ट स्टॉक कौन सा सिलेक्ट किया गया है, तो नेक्स्ट स्टॉक अगर आप देखोगे तो एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस है। So L I C housing finance में भी ऑलमोस्ट एक सिमिलर स्ट्रक्चर है कि एक बहुत बड़ा गिरावट आया ऑलमोस्ट 670 से 570, 100 पॉइंट की गिरावट, ऑलमोस्ट 8 टू 10% स्टॉक गिर गया है। अब यस ये डेफिनेटली एक रेड बॉक्स है। एक सेकंड, यहाँ पर एक बार सिस्टम हम रिफ्रेश कर लेते हैं। तो सिस्टम जैसे ही रिफ्रेश कर लिया हमने, यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चलेंगे और देखेंगे एक बहुत बड़ा फॉल है, सेम फॉर्मेट है यहाँ पर। और क्या दिख रहा है हमें, मल्टीपल दो रेड बॉक्सेस है plus followed by daily resistance है। अब यहाँ पर आपको TradeClue की बहुत मदद हो जाती है कि अगर मल्टीपल रेड बॉक्सेस और इसके साथ कोई लेवल है तो यस ये एक बहुत अच्छा संकेत होता है कि यस यहाँ से अगर ब्रेकआउट होगा या अगर सुबह ओपन होता है इसी रेंज में ओपन होता है और इस रेंज में सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है और एक बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट हो जाता है, फिर डेफिनेटली यहाँ पर एक अच्छी खासी हमें एक शॉर्ट कवरिंग रैली मिलेगी। क्योंकि अभी काफी अगर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 18 तारीख से ये एक रेंज में ही है और यहाँ पर भी एक ट्रेंड लाइन जाते हुए हमें दिख रही है। तो इस ट्रेंड लाइन को अगर आप जोड़ेंगे ऑलमोस्ट ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर आके खत्म होती है। तो कल के लिए ये स्टॉक पे भी हमें फोकस करना है। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।